Good morning students. Welcome in our online classes. It's your math class. So students, आपने chapter number nine page number one hundred twenty three open करना है। पेज नंबर 123 पे आज हम डेफिनेशंस रीड करेंगे, पॉइंट और लाइन। फर्स्टली हम रीड करते हैं पॉइंट की डेफिनेशन। तो स्टूडेंट्स, फर्स्टली हम पॉइंट की डेफिनेशन रीड करते हैं। Mark a dot on your notebook with a sharp pencil, this is a point. क्या कह रहे हैं वो? जब भी हम अपनी पेंसिल के साथ नोटबुक पे एक डॉट मार्क करते हैं, हम एक डॉट लगाते हैं, this is a point. हम उस डॉट को क्या बोलते हैं? पॉइंट बोलते हैं। उस डॉट को हम क्या बोलते हैं? पॉइंट बोलते हैं। A point is an exact position on a flat surface. It does not have length, width और हाइट। जो पॉइंट होता है उसकी exact position on a flat surface, उसकी एग्जैक्ट पोजीशन है सरफेस के ऊपर होती है। It does not have length. Length क्या होती है? लंबाई। इसकी कोई भी लंबाई नहीं होती है। वेड्थ क्या होती है? चौड़ाई। इसकी कोई चौड़ाई नहीं होती है। और हाइट क्या होती है? ऊंचाई। इसकी कोई भी ऊंचाई नहीं होती है। जो पॉइंट होता है, जो हम पेंसिल के साथ नोटबुक पे एक डॉट लगाते हैं, उस डॉट को हम क्या बोलते हैं? पॉइंट बोलते हैं। उस पॉइंट की हमारे पास कोई भी लेंथ नहीं होती है, कोई भी ब्रेड्थ नहीं होती है और कोई भी हाइट नहीं होती है। A point is named with a capital letter. जो हम पॉइंट लगाते हैं हम उसको कौन सा नेम देते हैं? कैपिटल लेटर। जैसे नीचे हमारे पास जो पॉइंट है उसको हमने क्या नेम दिया गया है? उसको ए, कैपिटल ए दिया गया है। और जो सेकंड वाला पॉइंट है उसे उन्होंने दिया है कैपिटल सी। तो जो हमारे पास पॉइंट होता है उसको अगर हम नेमिंग देते हैं तो वो क्या देते हैं? कैपिटल लेटर के साथ। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर? तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास है डेफिनेशन ऑफ लाइन। लाइन क्या होती है? A group of many points moving endlessly in both directions is called a line. Repeat again, a group of many points, बहुत सारे पॉइंट्स का एक group, moving endlessly in both directions, जो मूव कर कर रहा है एंडलेसली, मतलब उसकी जो मूविंग है वो ख़त्म नहीं हो रही, इन बोथ डायरेक्शंस, दोनों डायरेक्शंस में क्या है वो मूव कर रहा है, उसका हमें एंड पॉइंट नहीं मालूम, is called a line. उसे हम क्या बोलते हैं? Line. A line has no ends. Line का हमारे पास एंड नहीं होता है, वो मूव हो रही है दोनों डायरेक्शंस में। It extends in opposite directions.
वो दोनों ही डायरेक्शंस में एक्सटेंड हो रही है, आगे बढ़ रही है। This means that a line does not have a fixed length. अगर वो दोनों ही डायरेक्शंस में आगे बढ़ रही है, हमें उसका एंड पॉइंट नहीं मालूम, तो इसका क्या मीनिंग हुआ कि हम उसे मेज़र, हाँ, उसकी हमारे पास कोई भी लेंथ नहीं है, उसकी हमारे पास कोई भी लेंथ नहीं है, कोई भी फिक्स्ड लेंथ नहीं है। Thus it cannot be measured. तो इसका क्या मीनिंग हुआ कि हम उसे मेज़र नहीं कर सकते, हम उसे माप नहीं सकते, क्योंकि उसका कोई भी हमारे पास ना तो उसका स्टार्टिंग पॉइंट हमारे पास होता है, ना ही उसका हमारे पास एंडिंग पॉइंट होता है, इसीलिए हम लाइन को मेज़र नहीं कर सकते। जैसे नीचे हमारे पास एक ए बी लाइन दी गई है, जो हमारे पास ए पॉइंट है उसकी लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास एक एरो का निशान है। उस एरो का क्या मीनिंग है कि जो लाइन है वो आगे एक्सटेंड हो रही है, यानी कि उसका हमारे पास स्टार्टिंग पॉइंट नहीं है। नेक्स्ट जो हमारे पास बी पॉइंट है उसकी राइट हैंड साइड हमारे पास क्या है, एरो दिया गया है। उस एरो का क्या मीनिंग है कि वो आगे एक्सटेंड हो रही है, मतलब कि हमारे पास उसका एंडिंग पॉइंट भी नहीं है, हमारे पास उसका एंडिंग पॉइंट भी नहीं है। The arrow show that a line never ends. जो एरो हमारे पास दिए गए हैं उसका हमारे पास क्या मीनिंग होता है कि जो लाइन है वो हमारे पास एंड नहीं हो रही है, वो आगे आगे एक्सटेंड हो रही है। तो स्टूडेंट्स, अगर हम सिंपली लाइन की डेफिनेशन रीड करें तो लाइन की डेफिनेशन क्या होती है? लाइन हमारे पास पॉइंट्स का ग्रुप होता है जिसका हमारे पास ना तो स्टार्टिंग पॉइंट होता है ना ही लाइन का हमारे पास एंडिंग पॉइंट होता है, इसीलिए हम इसे मेज़र नहीं कर सकते। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर?
तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास है टाइप्स ऑफ लाइंस। लाइंस की हमारे पास कितनी टाइप्स होती हैं? लाइंस की हमारे पास टू टाइप्स होती हैं, स्ट्रेट लाइन और कर्व्ड लाइन। स्ट्रेट लाइन और कर्व्ड लाइन। स्ट्रेट लाइन हमारे पास क्या होती है? A line that follows a straight path is known as straight line. Straight line हमारे पास क्या होती है? जिसका हमारे पास पाथ है जो वो स्ट्रेट होता है, जो अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं करती, बिल्कुल सीधी ही चलती है, उसे क्या हम बोलते हैं? Straight line. नेक्स्ट हमारे पास है curved line. A line that changes direction is called a curved line. A line that changes direction is called a curved line. Curved line हमारे पास क्या होती है? जो अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेती है, जो अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेती हैं। जैसे नीचे हमारे पास कर्व्ड लाइंस की एग्जांपल्स दी गई हैं। Okay students, clear?
Thank you students, stay home, stay safe.